तो बच्चो यह क्या है यह हमारा बाल जिसको इंगलिज में कहते हैं अब इसे क्या कहते हैं बच्चो यह हमारा सीर जिसे इंगलिज में कहते हैं हेड नेक्ष्ट क्या है बच्चो यह हमारा माथा जिसे इंगलिज में कहते हैं फोर हेड फोर हेड नेक्ष्ट क्या है बच्चो यह हमारी आखे जिसे इंगलिज में कहते हैं आईज आईज अब यह क्या है बच्चो यह हमारी नाक इसे इंगलिज में कहते हैं नोज नोज अब नेक्ष्ट क्या है बच्चो यह हमारा मुह जिसे इंगलिज में कहते हैं माउट नेक्ष्ट क्या है बच्चो यह हमारा होट जिसे इंगलिज में कहते हैं लिपस अब नेक्ष्ट क्या है बच्चो यह हमारा जिब इसे इंगलिज में कहते हैं टांग नेक्ष्ट क्या है बच्चो यह हमारा दाथ इसे इंगलिज में कहते हैं तित Next क्या है बच्चो ये है ठुड़ी इसे इंग्लिस में कहते हैं चेन अब ये क्या है बच्चो ये है कान जिसे इंग्लिस में कहते हैं इर इर Next क्या है बच्चो ये है गाल जिसे इंग्लिस में कहते हैं चिक अब नेक्श्ट क्या है बच्चो ये है गर्दन जिसे इंग्लिस में कहते हैं निक, निक, निक्ष्ट क्या है बच्चो, ये है हमारा कंधा, जिसे इंग्लिस में कहते हैं, सोल्डर, सोल्डर, ये क्या है बच्चो, ये है हमारा बाय, या फिल भूचा, जिसे इंग्लिस में कहते हैं, आमस, आमस Next क्या है बच्चो ये है कोहनी जिसे इंगलिस में कहते हैं Elbow अब next क्या है बच्चो ये है हमारा हाथ जिसे इंगलिस में कहते हैं Hand Next क्या है बच्चो ये है कलाई जिसे इंगलिस में कहते हैं Rest अब next क्या है बच्चो ये है हमारी उंगलिया जिसे इंगलिस में कहते हैं Fingers Fingers Next क्या है बच्चो ये है च्छाती जिसे इंगलिस में कहते हैं Chest Next क्या है बच्चो ये है हमारा पेट जिसे इंगलिस में कहते हैं Stomach Stomach Next क्या है बच्चो ये है कमर जिसे इंगलिस में कहते हैं Waste Waste अब नेक्ष्ट क्या है बच्चो ये है हमारा टांग जिसे इंगलिस में कहते हैं Leg Leg Next क्या है बच्चो ये है हमारा जांग जिसे इंगलिस में कहते हैं थाई अब नेक्ष्ट क्या है बच्चो ये है घुटना जिसे इंगलिस में कहते हैं नेक्ष्ट क्या है बच्चो ये है हमारा पैर जिसे इंगलिस में कहते हैं पैर की उंगलिस में कहते हैं टो टो टो